नमस्कार मैं हूँ वसीर मकरम, हाजिर हूँ मैं इस वक्त की सबसे बड़ी खबर के साथ CIV इंडिया नियूस पर अब एक कुछ दिन पहले परदान मंतरी ने आजमगड में एक रैली की थी अब तक तो जनता है उस रैली पर सवाल खड़ा कर रही थे लेकिन प्रदेश में भाजपा की सहियोगी पार्टी भाजपा भी आरूप लगा रही है कि इस्रैली में कुछ भी खास नहीं था और इस्रैली से भाजपा को नजाने क्यों अलग रखा गया था एक प्रेसवारता में अलप संख्यक प्रकोष्ट के प्रदेश अध्यक्ष काजी अर्षद जमाल ने से अब इन्डियानु से बाच्छित की और सभी मुद्दों पर बेवाकी से अपनी राय रखी आप भी देखिए उन्होंने क्या कहा और सबसी बड़ी बात यह है कि हमारे राश्टी अध्यक्ष मानियों प्रकाश राजभर जी कैबिनेट मंत्री उत्तर प्रदेश सरकार भी है और हम लोग उनके दिशान निर्देश के ही अनुरूप पार्टी को या संगठन को आगे ले चलने का काम कर रहे हैं और वी सुननेश के चुनावे लिए जैसा राश्टी अध्यक्ष का आदेश होगा दिशान निर्देश होगी हम उस तरह से अमल पैरा होंगे आप अलपसंख्यक प्रकोष्ट के प्रदेश अध्यक्ष हैं इसके लिए भारतिय जन्ता पार्टी क्या कर रहे हैं कुछ आपिस के बारे में जानकारी देंगे ने देखे हमने तो जब ये सुना कि माननिक प्रदान मंतरी जी आ रहे हैं पेपर के माध्यम से टीवी के माध्यम से कि आजम बढ़ा रहे हैं तो पड़ी ही आशाय थी कि अलपसंख्यक लोगों के हितों की भी कुछ बात होगी अलपसंख्यक के लिए भी कुछ अपना ख़जाना खोलेंगे लेकिन यह है कि सरिफ ये सड़क का उदगाटन करके ये ठीक है कि सड़क का उदगाटन हुआ गाउं जुड़ेंगे लाके जुड़ेंगे कई जिले जुड़ेंगे अच्छी बात है लेकिन यह है कि जो इनको को देना चाहिए था जो इनकी जिम्हेदारी है कि अल्व संख्यक समाज मुस्लिम समाज के लिए भी कुछ दें आरक्षन के बारे में बात कहें जिसके लिए हमारे राष्टी अध्यक्स महदे आज लड़ाई लड़ रहे हैं उसको कहा जाता है कि सरकार का भी रोद कर रहे हैं मैं तो कहता हूं कि अपना हक मांगना परदेश के मुख्या मानने योगी नात जी को अउगत कराना कि समाज के अंदर ये कम्याँ हैं समाज को ये चाहिए उनके हक हिस्चे की बात है उसको आप दीजिये तो मानने मुख्यमंत्री को आउगत कराना यह विरोध थोड़ी है CIV इंडिया नियुज के लिए कैमरा में हुबैदुर रहमान के साथ रोसनलाद